शेयर बाजार में समझ नहीं आ रहा कि दिशा कौन सी है, बुल्स ज़्यादा हावी हैं या बियर्स। एक दिन बाजार ज़बरदस्त बढ़ता है, दूसरे दिन धड़ाम से गिरता है। शेयर बाजार में फरवरी सीरीज की शुरुआत धमाकेदार अंदाज में हुई। सोमवार को तीन अंकों की रैली के साथ Nifty 21,700 के ऊपर बंद हुआ। क्यों हुआ, उसकी बड़ी वजह क्या थी, वो दूसरी खबर है, वो थी Reliance. एक ही दिन में सात परसेंट उछल गया। जिस शेयर को कल पिछले पूरे साल ये कहा गया कि नहीं चल रहा है, नहीं चल रहा है, नहीं चल रहा है, उसने एक ही दिन में ऐसा चल के दिखा दिया कि साल भर की दौड़ पूरी कर ली। लेकिन फिर क्या हुआ, फिर आज बाजार फिर टूट गया। कल 300 पॉइंट से ज़्यादा की रैली Nifty में थी, आज 200 पॉइंट से ज़्यादा की गिरावट है। इस वजह से हुआ क्या, हुआ ये कि बाजार की वॉलेटिलिटी को बताने, बताने वाला जो इंडेक्स होता है, VIX जिसे कहते हैं, वो 10 महीने की ऊंचाई पर पहुंच गया। लाजमी है, इलेक्शन सामने खड़ा है, बजट सामने खड़ा है, तो ये फ्लक्चुएशंस तो बाजार में होने ही हैं। जनवरी में अब तक विदेशी संस्थागत निवेशक एफपीआई जो होते हैं वो 20,000 करोड़ से ज़्यादा की बिकवाली कर चुके। लीजिए, ये एक और खबर है। तो देखिए, इस बाजार की खबर के चार सिरे। पहली उठापटक VIX, दूसरा Reliance, उस पर बात करना जरूरी है, तीसरा एफपीआई जिनकी बिकवाली रुक नहीं रही है, और रुके कैसे, उन्हें तो एक संकेत और मिल गया, और वो संकेत ये मिला कि बजाज फाइनेंस जो उनका पसंदीदा शेयर होता है एचडीएफसी की तरह, उसके तीसरी तिमाही के नतीजे आए, और नतीजे उनकी अनुमान के, उनकी उम्मीदों के बिल्कुल अनुरूप नहीं थे। प्रोविजनिंग कंपनी की बढ़ी है, साथ साथ ग्रॉस एनपीए में भी बढ़ोतरी हुई है। सर, सबसे पहले तो हम उठापटक पे बात करते हैं, VIX पर बात करते हैं। दस महीने की ऊंचाई पर खड़ा है VIX, क्या मतलब है इसका?
भारतीय शेयर बाजार के भीतर क्या चल रहा है हम आपको लगातार मनी सेंट्रल में बता रहे हैं। और विदेशी निवेशकों का जो रुख, जिसे देखकर सरकार भी हैरान है, आ, है और बाजार भी दबाव में है। आ, विदेशी निवेशकों की जो बियरिश बेट्स हैं वो बढ़ रही हैं, उसका नतीजा हमें दिखाई दिया और बाजार अब थोड़ा सा खतरनाक पोजीशन में है। VIX इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को जिस ऊंचाई पर था, अब लगभग उसके आसपास खड़ा दिखाई देता है। volatility index का बढ़ना यह बताता है कि बाजार में में, में गहरे उतार चढ़ाव के खतरे दिखाई दे रहे हैं और इसकी दो बड़ी वजह ये हैं। बाजार के जो लीडर प्रमुख Stocks हैं, जिन Stocks ने जो बाजार को को खींचते हैं या बाजार में बड़ा निवेश होता है, वहां विदेशी निवेशकों की बड़ी बिकवाली हो रही है। एचडीएफसी बैंक की तरफ से हमने देखा बड़ी बिकवाली आई, आईटीसी के नतीजे आए अच्छे नहीं थे उम्मीद से ज़्यादा। और फिर एक और स्टॉक जो कि विदेशी निवेशकों का पसंदीदा स्टॉक है बजाज फाइनेंस, इसके बारे में आपको बताया शुभम ने, उसके नतीजे भी निराश करने वाले थे। और ये सब कुछ ऐसा हो रहा है जैसे कि जनवरी की शुरुआत के बाद अचानक विदेशी निवेशकों के लिए जो न, के, के, की उम्मीदों के हिसाब से जो नतीजे आ रहे हैं वो बिल्कुल उल्टे हैं। पिछले क्वार्टर तक उन्हीं बैंकों में इन्हीं इन्हीं बीएफएसआई कंपनियों के नतीजे और इनके परफॉर्मेंस बाजार को अच्छे लग रहे थे, लेकिन अब अचानक चीजें हाथ से फिसलती दिखाई दे रही हैं और इसलिए बाजार में तेज बिकवाली का दबाव दिखाई दे रहा है। आज भी Sensex करीब 800 अंक टूटकर नीचे आया।
सर, बजाज फाइनेंस का एक और नतीजा जो एफपीआई का डार्लिंग शेयर है वो फिर नहीं अच्छे नतीजे दे पाया। एफपीआई के सेंटीमेंट और हर्ट होंगे इससे?
एफपीआई का सेंटीमेंट शुभम सबसे ज़्यादा प्रभावित हो रहा है बीएफएसआई कंपनी से, बैंकिंग और फाइनेंस सेक्टर से, क्योंकि सेक्टर भारत का के Stock Market का लीडर सेक्टर है। हम आपको बराबर बता रहे थे कि एचडीएफसी में जैसी समस्याएं एसेट क्वालिटी को लेकर दिखाई दी, निम को लेकर दिखाई दी, उसके बाद हमने बताया कि एचडीएफसी पर्सनल लोन के मामले में रिस्क वेटेज रेशियो में सबसे ज़्यादा हिट पाने वाले बैंक, बैंकों में शामिल था। उसी सेंटिमेंट को बजाज फाइनेंस ने भी कैरी किया। बजाज फाइनेंस के जो नतीजे आए उसमें उसकी एसेट क्वालिटी खराब थी, दबाव ज़्यादा बढ़ता दिखाई दिया, बजाज फाइनेंस को ज़्यादा प्रोविजनिंग की व्यवस्था करनी पड़ी और ये सब ऐसा लगता था कि जैसे एक जगह दर्द हो रहा था वहां उसके ऊपर दोबारा चोट लग गई। तो पहले ही भारत में निवेशक, खासतौर से जो विदेशी निवेशक थे, वो भारत की के बैंकों और वित्तीय संस्थाओं की सेहत को लेकर चिंतित थे। इधर रिजर्व बैंक की तरफ से, से जो सख्ती की गई है कर्ज देने में, इससे इनके भविष्य पर भी चुनौतियां हैं, क्योंकि आने वाले समय में जो सबसे ज़्यादा बिकने वाले या, या मांगे जाने वाले कर्ज हैं उन पर ही सख्ती दिखाई दे रही है, तो उनकी मांग भी नहीं दिखाई देगी। और इसलिए बजाज फाइनेंस के नतीजे भी लगभग उसी लाइन पर आए जैसे कि बीएफएसआई के बाकी कंपनियों के थे। और ये वो प्रमुख स्टॉक हैं, 10-12 प्रमुख Stocks हैं जो हर बीएफएसआई के हर म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो में होते हैं और ये लीडर Stocks हैं। और जब इनमें सेंटिमेंट टूटता है या इनमें उम्मीदें टूटती हैं मीडियम छोटी अवधि से लेकर मध्यम अवधि के लिए, तो उसका असर बाजार के पूरे सेंटिमेंट पर दिखाई देता है और वही भारत के शेयर बाजार में हो रहा है।
Reliance की वापसी की वजह?
यह काफी दिलचस्प वापसी थी। अगर पिछले साल का आंकड़ा देखें, जो साल के अंत में हम लोग इस बात पर चर्चा भी कर रहे थे कि भारत में पिछले साल की पूरी तेजी, साल का मतलब कैलेंडर ईयर का, जनवरी से अगर आप दिसंबर तक देखें तो Reliance एक ऐसा स्टॉक था जिस जो, जो लगाड़ था या जो अंडर परफॉर्म कर रहा था भारत में, में Nifty में, क्योंकि और Sensex में, दोनों में भी, भी। और यह आश्चर्य की बात थी कि, कि बाजार का सबसे हैवी वेट स्टॉक पिछले एक साल की किसी रैली में शामिल नहीं था। अचानक जनवरी के बाद हमने देखा कि अब आ, इस आखिरी हफ्ते में आते आते Reliance में कुछ रैली बनती दिखाई दी। पिछले साल जब सारे स्टॉक बढ़ रहे थे तो Reliance ठंडा पड़ा हुआ था। दो तीन महत्वपूर्ण चीज़ें समझ में आई शायद Reliance के बढ़ने की। एक तो ये कि जो जी और सोनी की, की डील टूटी और डिज्नी के साथ जो Reliance की बातचीत चल रही उसमें Reliance को बेहतर डील मिलने की उम्मीद दिखाई दे रही। बाजार को यह भी उम्मीद है कि पिछले एक साल से कंपनी जो इन्वेस्टमेंट फेज में थी, आने वाले छः महीनों में उसके बेहतर नतीजे दिखाई देंगे। और इसके अलावा जियो फाइनेंस और जियो रिटेल को लेकर भी कुछ अच्छी उम्मीदें बनती दिखाई दे रही हैं। पर दूसरा पहलू बाजार का यह भी है कि चूंकि बाजार के बाकी हैवीवेट स्टॉक टूट रहे थे तो Reliance में वैल्यू बाइंग की संभावना बनती दिखाई दे रही थी, क्योंकि Reliance अंडर परफॉर्मर स्टॉक था पिछले साल से, तो इसलिए भी हमने Reliance में छः सात परसेंट की रैली देखी है।